तो दोस्तों ये रहा हमारे पास Vivo V29e 5G mobile। दोस्तों अगर आपके पास भी है सेम यही मोबाइल और दोस्तों आप उसमें चाहते हो smart call setting enable करना, दोस्तों smart call setting enable करके दोस्तों आप अपने मोबाइल को स्मार्ट बना सकते हो और स्मार्ट तरीके से बात कर सकते हो। तो smart call setting को इनेबल करने के लिए आपको सेटिंग यहाँ से ओपन करना। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको स्मार्ट मोशन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको स्मार्ट कॉलिंग पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पहला ऑप्शन रहेगा smart call, इसके सामने टिक डिसेबल, इसको इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको एक पहला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्मार्ट आंसर का। तो आपको स्मार्ट आंसर के सामने टिक डिसेबल, इसको इनेबल करना है। इस टिक को इनेबल करने से दोस्तों होता यह है, जैसे कि दोस्तों आपके मोबाइल पे कोई भी ए टू जेड कॉल आएगा तो दोस्तों आप अपने मोबाइल को कान के पास लेके जाओगे तो आपकी कॉल जो है ऑटोमेटिक रिसीव हो जाएगी, बात होना स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आता है स्मार्ट स्विच का, इसके सामने टिक डिसेबल, इसको इनेबल करना है। स्टिक को इनेबल करने से दोस्तों होता यह है, जैसे कि दोस्तों आप किसी भी व्यक्ति से बात करो हैंड फ्री में, यानी कि स्पीकर पे किसी भी व्यक्ति से बात करो तो अपने मोबाइल को कान के पास लेके जाओगे दोस्तों आपका जो स्पीकर से यानी कि हैंड फ्री से हैंड सेट हो जाएगा, कान वाले स्पीकर में आवाज़ आने लगेगी। अब यहाँ पे तीसरा ऑप्शन आता है स्मार्ट म्यूट का, इसके सामने टिक डिसेबल स्टिक को इनेबल करना है। स्टिक को इनेबल करने से दोस्तों होता यह है, जैसे कि दोस्तों आपके मोबाइल पे कोई भी कॉल आ रही है और आपके मोबाइल में रिंग बज रही है, दोस्तों आप अपने मोबाइल को किसी चीज़ से ढक दोगे या फिर अपने हाथ में ले लोगे तो दोस्तों आपकी कॉल नहीं, रिंग नहीं बजेगी, दोस्तों आपका मोबाइल जो है म्यूट हो जाएगा, यानी कि साइलेंट मोड पर हो जाएगा। अब यहाँ पे चौथा, अब यहाँ पे दोस्तों चौथा ऑप्शन आता है flip phone to mute incoming calls, इसके सामने टिक डिसेबल, इसको इनेबल करना है। स्टिक को इनेबल करने से दोस्तों होता है, जैसे कि दोस्तों आपके मोबाइल पे कोई भी कॉल आ रही है तो अपने मोबाइल को इस तरह से किसी चीज़ से ढक दोगे दोस्तों आपकी कॉल जो है यानी कि जो आपकी रिंग बज रही है वो डाउन हो जाएगी और आपकी इनकमिंग कॉल जो है म्यूट हो जाएगी। तो दोस्तों यही थे smart call के फीचर जो कि दोस्तों मैंने आपको बताया। यहाँ से जो भी आपको फीचर अच्छा लगे वो आप फीचर यहाँ से इनेबल कर सकते हो बिल्कुल ही आसान तरीके से। दोस्तों video से आपको सही जानकारी मिले तो प्लीज़ video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।